अधियो वेरी गुड मॉर्निंग और वेलकम तो गॉर्णमें प्राइवेट जॉब अलर्ट वीडियो अप्लोड हो चुकी है और यह सेकंड वीडियो है एस आई अलरडी टोल यू कि यह एक्सपेक्टट कट अफ की वीडियो एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे बिकॉस फस्ट अफॉल यू शुड नो कि आपके नॉर्मलाइशन में कितने माक्स हैं कौन से शिफ्ट आपकी डिफिकल्ट है कौन से शिफ्ट आपकी ईजी है और देखिए यह जो सारा डेटा है यह जो सारी कट आफ्स में आप लोगों को बता रहा हूं यह वही सर्वे किये तो आप पहले जाएए और उस वीडियो को एक बारी देख लीजिए कि आपको नॉर्मलाइशन में कितना बेनिफिट मिलेगा मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा उसके बाद एक डिफरेंट यूनीक चीज़ जम करने वाले हैं जो भी हमारा सर्वे था सर्वे हुआ था हमार के टॉपर्स अकॉर्डिंग तो अवर डेटा जो भी हमें डेटा मिला है उसके बाद बेज्ड ऑन और देखिए मैं यहीं एक्सपेक कर रहा हूं कि जिन्हों भी अपना सर्वे फॉर्म फिल किया है अट लीस्ट उन्होंने अपना जो डेटा है वो बिल्कुल सही डाला हु है क्योंकि देखिए जितनी भी आपके एक्जांट डेट और शिफ्ट है यह एक्प्रॉक्सीमेटल एक्वाल है कोई 10 परसेंट ग्यारा कोई देखिए क्योंकि एक दो तीन चैनल नौ शिफ्ट है और आपके कितना टोटल कितना होता हंडर्ड देखिए एक अगर आप ही होगी क्योंकि सारा जो डेटा है हमारे पास एक्वालाइज फॉर्म में है उसके बाद देखिए एक्जाम सब्जेक कौन से हैं देखिए फिजिक्स के आपको पता है चार शिफ तीन शिफ दो शिफ यह अलड़ी बता दिया मैंने तो यहां पर अब्यस सी बात है कि अगर ten वह के लिए फई सकते हैं कट ओफ के लिए व मिल्कुल जो बी फैक्टर सुगे वह मापको बताएंगे अगर आपको और भी कोई फैक्टर लगता है लगता है जो हमसे छूट गेया हो तो आप वो कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते ह। हैं जो भी आपके marks हैं प्लस और से मैंने आपको 6 पताया तो 120 प्लस 6 126 फ्रम इस केटेगरी यह आप अपने जो कमेंट सेक्षन है उसमें जरूर बताइएगा तो उससे पहले स्टूडेंट्स अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो और यह चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीचेगा और पहला इकन प्रेस कर लीचेगा जिससे जो भी नोटिफिकेशन हो वह सबसे पहले आप लोगों के पास बहुत सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे और देखिए जितने भी आपके जो भी आपके न्यूस एंड ट्रांजिशन होगी वह हम अपने इसी चैन चीजों पर आपकी जो कट आफ है वो डिपेंड करेगी मैं यहां पर साइड में एक लाइन कीज़ देता हूं यह आपकी लाइन हो जाएगी 2017 की यह होगी 2017 की तो देखिए एप्रोक्सिमेट फॉर्म आपके धाई लाग है यहां पांच लाग है ठीक है यू आर जो है आपक 52 के ही मान लीजिए अठारा जार अठारा तो अठारा या ठीक है अब देखिए यहां पर जो भी होगा इतनी डेप में नहीं जाना बस यह देखना था में उसके बाद यहां की जो टेंडेंस थी जो आपके टोटल बच्चे आयते वह एप्रोक्सिमेट साड़े डेड़ ला आपकी RTI है वो नहीं आई है लेकिन SSE CGL की RTI है चुकी है 48 परसेंट वापी अटेंडेंस थी तो देखिए इतने बड़ा एक्जाम है उसमें ही 48 परसेंट है तो आप यह मान सकते हो कि 35 से 40 परसेंट आपकी अटेंडेंस है जादर नहीं तो मैं इसे आपका 40 परसेंट जो क कम एक लाग हो गया लेकिन मैं फिर भी एप्रोक्सिमेट 40 परसेंट है मैं समझता हूं कि 39 परसेंट ही होगा मुश्किल से तो एप्रोक्सिमेट आप मान लीजिए कि एक लाग आपके बच्चों ने पेपर दिया है सेकंड तिंग जो कहते हैं कि वैकेंसी के बारे में इसक् तो देखिए जादा डिफ्रेंस नहीं है कितना डिफ्रेंस है आप इए यहां पर पांच वैकिन्सिज यहे और डो यह है साथ और सो थे ।踐से है कोई ज्जादा किया आपका चीले बारे इफ्रेंस तो आपका यहीं आ गया अब देखिए अब आम बात करते हैं प्रीवेस कट ओफ से एक बारी देख लीजिए आज थिंक आप सभी ने देख रखा होगा एक सोटेस नमबर यह गया था यह अपकी फाइनल कट ओफ है पहले आपके डीवी के लिए कट ओफ आयोगी ज कितने बच्चे कहा कहा थे फिर ढफ करते हैं पहला को यह हो गया फेक्टर दूसरा आपका टेंडेंस हो गय तीसर जो फेक्टर जो告诉 को Netermine करता है वो क्या है आपका देखिए थ selves 2000 आपका 22 का exam काफी difficult था as compared to 17 बता रहे हैं कि जो non-technical part है वो भी almost सभी shifts में ठीक्ठा की level था किसी किसी में ज्यादा high level था और technical भी जैसे physics है उसने तो सब गई तो होते उड़ा दी है तो जो आपका CS और electronics है वो comparatively उसी level वो maintain किया है लेकिन still उससे थोड़ा सा high level है तो देखिए यहाँ पर आप यह देख लिए 2017 से 22 में कि आपका difficulty level increase हुआ है अब देखिए कौन कहता है कि जो cut off है ज़्यादा जाएगी या थोड़ी बहुत difference रहेगा देखिए vacancies को ज़्यादा फरक नहीं 107 क्योंकि यहाँ पर attendance देख लीजे साथ हजार का difference है पहली चीज दूसरी चीज लेवल आप यह समझे लेवल तो सारी चीजों का थोड़ी है अगर लेवल ज्यादा difficult आ गया तो अब उसमें क्या ही कह सकते हों तो इन सारी चीजों में देखिए यह तीन चार जो मेरे को factors personally लगे थे यह मैंने के बारे में discuss किया आप लोगों से और अगर आपको और भी कोई जो factor हो वो लगे तो आप बताना और देखिए one more thing one more thing let me discuss the fourth factor also देखिए आपका SSC CGL अभी आपका tire 3 का result आ गया है और यह लगता है कि अब आपको जो DV होगा वो पहले हो जाएगा tire 3 का tire 3 का result आ गया SSC AMD का भी result आया नहीं हैं लेकिन DV जो होगा वो approximate क्या है कि साथ साथ होगा या पहले होगा tire 3 का तो देखिए जिनके अच्छे number है tire 3 में क्योंकि obviously SSC के तयारी कर रहे हैं बहुत अच्छे और जो high scorer होंगे मेरे recording वो SSC के ही होंगे क्योंकि non-technical party में 80-85 marks वही ला सकते हैं तो देखिए tire 3 का जो अगर उनके अच्छे marks हैं तो मैं यह expect करता हूं मैं किसी को बोलनी रहा मैं expect करता हूं कि अगर उनके CGL में जो आपका भी 2021 का CGL जो आपका tire 3 का result है वो भी आया है तो मैं expect करता हूं कि वो बच्चे DV मिस करेंगे तो उसमें भी क्या है कि काफी ज़्यादा आपकी chances है कि जो आपकी cut-off कि अभी जो cut-off होगी वो तो as पर आएगी लेकिन जो आपकी final cut-off होगी उसमें अगर DV मिस कर रहे हो तो उसमें काफी difference होता है तो देखिए यहां पर मैं यह भी expect करता हूं कि वो यह एक्जाम है वो तो देखिए 2017 में बिता note out लेकिन अभी CGL आपका सासा चला 22 के लिए भी बहुत लोग तयारी कर रहे हैं कुछ ऐसे भी होंगे जो DV देने ही नहीं आएंगे DV मिस करेंगे तो चलिए और मैं तो यहीं बोलूँगा उन सब से भी जिनके आपके अच्छे marks हैं अगर आपको CGL में अच्छी जॉब मिल रही है अगर आपको 42 ग्रेड पे नहीं तो आपको 2800 ग्रेड पे मिल रही हो ASI Assistant Service Factor वाली तो आप उसमें भी चले जाए क्योंकि Ministry में रहोगे तो I think I personally think काफी सही रहोगे और यहां पर आपकी देगे एक सीट और ब्लॉग हो जाए तो जिन बच्चों को अभी कोई भी जोब नहीं मिल रही है अट लिस उनक जो आपकी यू और की कट ओफ ए यू आर कट ओफ जो है आपकी देखिए आपकी सबसे पहले मैं वेकेंसी के बारे में डिसकस करना चाहूंगा लेकिन आइझिंक वेकेंसी मैंने अल्रडी हाँ पर टाली नहीं यू आर की जो वेकेंसी से हैं आइगेस अप्रॉक्सिमेट अ यह देखना पड़ेगा आप गवारी देख लीजेगा तो अप्रोक्सिमेट यह आपकी वेकंसी है और देखिए यहां पर देखिए यहां पर देखिए लास्ट ताइम देखिए जो आपकी यहां पर देखिए यहां पर देखिए अब देखिए वेकंसी से भी आपको थोड़ा सा कंफिर्म हो गया होगा क्योंकि I already told you one more factor है राइजन दे एक और फैक्टर आपका आचुका है कि इसकी वज़े से जो पहली कट आफ्स हैं उनमें थोड़ा सा बदला भी देखने कुम लेगा अब चलिए अब कट आफ्स की बात करते हैं यह सारे फैक्टर हमने देख लिए हैं वेकंसी का भी फैक्टर देख लिया त पी 128 से लेके 130.5 तक अगर आपके हैं आफ्टर नॉर्मलाइशन के बाद की बात में कर रहा हूं तो आप सेफ जोन में हो उसके बाद EWS की बात करते हैं तो आपका EWS में देखिए अगर आपके 114.55 से लेके 116.25 तक हैं तो आप सेफ जोन में हो सेफ्ट जो हैं अपने मार्क्स प्लस कर लीजिए जो भी हैं बताईएगा क्योंकि अभी देखिए 995 आपके 95 वेकेंस इस इंटू 3 कर लीजिए आप एप्रॉक्सिमेट एप्रॉक्सिमेट तीन हजार बच्चे ये बुलाएंगे बुलाएंगे ऐसा भी हो सकता है कि 3100 बु को इंट 25 छे लेके 122 नमर तक मैं समुझता हूं कि जो ओवी सी कि जो कट ओफ है वह रहने वाली है ऐसी कि मैं बात करों सी कि आपकी 111 से लेके 113.75 तक मैं समुझता हूं सी के कट उफ रही है क्योंकि वेकेंसी देख लीजिए आप एक बारी देख लीजिए तो यहां पर देगे सिद्सक्राइब काफी ज्यादा उते हैं इसलिए केट कट आफ में काफी डिफेरेंस है यहांप एक सूठारे वेकनशी तिया और व्यांप किए गया थे तो वेकनशी और जो आपके नमबर ऑफ फोर्म से उन पर काफी ज्यादा डिपेंड करता है उसके बाद stell के बा कट ओफ है वो 99 से 100 2 या 100 1.75 तक आपकी वेरी करेगा और मैं बात करता हूँ OH केटेगरी की तो आपकी जो OH केटेगरी है ये आपकी जो है 86 से लेके 87.5 तक आपका वेरी करेगा देखिए ये हमारे according कट ओफ हैं इसमें देखिए जितना भी हमें डेटा मिला था उसके बेसेस पे हमने कट ओफ निकाली है और ऐसा कोई हार्डन रूल नहीं है कि एक्जक्ट यही होंगी पलस माइनस टू परसेंट आपका एरर हो सकता है ये आप देख लीजिए उसके बाद अब देखिए यह आपकी वेकैंसी से स्क्रीन शॉट ले सकते हैं और जितने भी आपके रॉव मांक्स हैं उसमें पिछली वीडियो के अगॉर्डिंग जो भी नॉर्मलाइशन है अब नॉर्मलाइशन करके अपने मांक्स आप देख सकते हो उसके बाद अब देखिए टॉपर्स का नाम बताते हैं अब लोगों तो देखिए सबसे जो फिजिक्स के टॉपर है हमारे फिजिक्स के टॉपर अभी जीत हैं ओबीसी केटेगरी से हैं और 149.5 यह टॉपर है 16 दिसम्बर शिफ्ट 2 से हैं उसके बाद बात करते हैं अरिंद्धम की यह यूर केटेगरी से हैं 145.75 यह 14 दिसम्बर शिफ्ट 3 है और नयार अफाक जो हैं यह ईडिवलेस से हैं और यह 139.25 यह 15 दिसम्बर शिफ्ट 3 से हैं तो देखिए 14 दिसम्बर shift 1 से कोई नहीं मिला 16 दिसम्बर shift 1 से कोई नहीं मिला जो भी मैंने difficult बताई थी अब देख लीजे गए सारी चीजे मैं सिर्फ ये अभी जो मैं ने जो चीज नोटिस की है यहां से मैं तो सिर्फ आपको वही चीजे बता रहा हूँ कि यह ISY है जो approximate हमने easy shift में बताई थी शायद solar summer shift 2 अच्छे shift थी उसके बाद देखे एक और चीज यह है कि काफी पच्चों ने किया था कि अपने marks एक ने 185 बताई हुए थे एक ने 191 भी थे भाई तो उनके जो marks है वो मैंने already सब्सक्राइब कर दिये थे हटा दिये थे क्योंकि मेरको नहीं लगता इतने marks हो सकते हैं हो भी सकते हैं लेकिन अगर किसी के हैं तो प्लीज आप टेलिग्राम या इंस्टा से हमें से जड़के प्लीज उन marks को जो स्क्रीन शॉट है रेंक आई की को वो प्लीज हमारे साथ शेयर कीज़ेगा क्योंकि काफी अच्छे marks हैं दोनों वीडियो में तो मैं expect करता हूं कि आपके काफी सारे doubts क्लियर होंगे और अब आप अपना जो next exam में उसके लिए तैयारी start कर सकते हो तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में till then all the best and God bless you all